Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से पैंट ट्राउज़र की कटिंग और stitching बताऊंगी। तो इसके लिए हमने सवा दो मीटर फैब्रिक लिया है और इसको हमने डबल फोल्ड करके रखा है। तो ये इसकी लंबाई है और ये इसकी चौड़ाई है। तो चौड़ाई में हमने इसको डबल फोल्ड किया है। तो सबसे पहले हम फ्रंट का पार्ट कट करेंगे। यहाँ से हम दो इंच बेल्ट के लिए मार्क करेंगे और यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। अभी यहाँ से हम लेंथ लेंगे तो बेल्ट को छोड़ के हमें लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो लेंथ है thirty eight inch ready length और उसमें हम दो इंच फोल्डिंग के लिए ले लेंगे। तो यहाँ पर हम फोर्टी इंच पे निशान लगा लेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अभी यहाँ पर हमें कमर के लिए निशान लगाना है तो कमर के लिए हमें हिप का मेजरमेंट लेना है। जितना हिप का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है और उसमें टू इंच लूजिंग ऐड करना है। तो हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch, plus two inch loosening लेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। तो यहाँ पर हमारा कमर आ जाएगा इलेवन इंच का। अभी यहाँ से हम आसन लेंगे तो आसन के लिए भी हिप का fourth part plus two inch margin लेना है। तो हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch plus two inch margin लेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। तो यहाँ पर हम इलेवन इंच पे निशान लगाएंगे क्रॉच लेंथ के लिए। तो यहाँ पे भी बेल्ट को छोड़ के ही हमें इलेवन इंच लेना है और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। अभी यहाँ पर हम दो इंच पे मार्क करेंगे और आसन की गोलाई का शेप देंगे। अभी हम बॉटम लेंगे तो बॉटम के लिए सबसे पहले हमें इसका सेंटर निकालना है। तो ये थर्टीन इंच है तो इसका सेंटर आ जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव इंच। तो नीचे की तरफ भी हम सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाएंगे। तो बॉटम है हमारा सिक्स इंच। तो यहाँ पे जो हमने निशान लगाया है तो सिक्स का आधा इस तरफ लेंगे और आधा इस तरफ लेंगे। तो यहाँ पर थ्री इंच ले लेंगे और यहाँ पर भी थ्री इंच ले लेंगे। तो ये हमारा सिक्स इंच बॉटम हो गया। नीचे की तरफ भी इसको स्ट्रेट करेंगे। अभी इस निशान को हमें यहाँ पर जोड़ना है और इस निशान को हमें यहाँ पर बिल्कुल इसके सामने जोड़ना है। तो ये हमने कर्व स्केल ली है, इससे हम इसको जोड़ेंगे। अगर आपके पास स्केल नहीं है तो आपको फ्री हैंड से इसको जोड़ना है और ऊपर की तरफ इसको स्ट्रेट कर देना है। तो फ्रंट पार्ट की मार्किंग हो गई है। अभी हम इसकी कटिंग करेंगे।
तो इस तरह से फ्रंट के दो पार्ट्स हमने कट कर लिए हैं। अभी फ्रंट पार्ट को साइड में रखेंगे और बैक पार्ट के लिए फैब्रिक को डबल में रखेंगे। तो हमने फैब्रिक को डबल में रखा है और अभी हमें फ्रंट पार्ट को इसके ऊपर रख लेना है। ऊपर की तरफ हमें दो इंच छोड़ना है और आसन की तरफ भी हमें दो इंच एक्स्ट्रा रखना है, उसके बाद ही इसको रखना है। तो ये वाली जो साइड है यहाँ पर हमें कोई चेंज नहीं करना है, तो इसको हम ऐसे ही मार्क कर लेंगे। बॉटम को भी हम ऐसे ही मार्क कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो आसन वाली साइड है यहाँ से हम दो इंच एक्स्ट्रा बढ़ाएंगे बैक के लिए और ऊपर भी देखिए यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा बढ़ा लेंगे। अब यहाँ पर भी दो दो इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। उसके बाद हम बैक आसन के लिए गोलाई का शेप देंगे। अभी यहाँ पर हमने दो इंच ऊपर की तरफ बढ़ाया है, यहाँ पर हमने नहीं बढ़ाया है, तो हमें इसको यहाँ पर तिरछा जोड़ देना है। और साइड में भी हम दो दो इंच बढ़ा लेंगे। तो ध्यान देना है कि ये चेंजेस हमें सिर्फ आसन वाली साइड में ही करने हैं। तो इस तरह से हमने बैक पार्ट को ऊपर की तरफ दो इंच बढ़ाया है आसन वाली साइड में, और आसन को भी दो इंच बढ़ाया है और साइड में भी दो इंच बढ़ाया है। इससे आपका प्लाजो पैंट खींचता नहीं है और कंफर्टेबल रहता है और इसमें हमें मियानी लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मार्किंग हो गई है। अभी फ्रंट पार्ट को साइड में रखेंगे और बैक पार्ट की कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने बैक पार्ट की कटिंग कर ली है। ये दो पीस है बैक पार्ट के।
और ये दो पीस है फ्रंट पार्ट के। तो अभी हमें stitching करनी है। तो सबसे पहले दोनों पार्ट्स की जो सीधी साइड है वो हमें अंदर की तरफ ही रखनी है और उसके बाद हमें आसन में सिलाई लगानी है। तो हमने दोनों साइड के आसन में सिलाई लगा दी है। अभी इसको ओपन करके रखेंगे। फ्रंट पार्ट को इसके ऊपर उल्टा रखेंगे। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमने अंदर की तरफ रख ली है। उसके बाद हमें सेंटर को मिलाना है। और यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है सेंटर में। तो हमने सेंटर में सिलाई लगा ली है। तो अभी हम साइड्स को स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर फ्रंट का पार्ट छोटा है और बैक का बड़ा है, तो भी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। सिर्फ हमें दोनों की किनारियों को मिलाना है इस तरह से। तो दोनों की किनारियों को अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद हमें साइड को स्टिच करना है। तो सबसे पहले एक साइड को हम स्टिच कर लेंगे, उसके बाद दूसरी साइड की दोनों किनारियों को मिला लेंगे और इसे भी स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों साइड्स को स्टिच कर लिया है। अभी हमें बॉटम फोल्ड करना है। तो बॉटम के लिए हमने दो इंच का मार्जिन एक्स्ट्रा लिया था, तो उसी दो इंच को हमें फोल्ड करना है। इस तरह से फोल्ड करके स्टिच करेंगे। इसी तरह से दूसरा बॉटम भी फोल्ड करेंगे। तो हमने दोनों साइड के बॉटम को फोल्ड कर लिया है। अभी हम बेल्ट रेडी करेंगे। तो हमने दो इंच बेल्ट के लिए छोड़ा था। तो सबसे पहले हमें एक हाफ इंच तक फोल्ड करना है, उसके बाद एक और फोल्ड कर लेना है और पूरे राउंड में हमें इसको स्टिच करना है। तो यहाँ पर देखिए फ्रंट पार्ट हमारा स्ट्रेट रहता है तो उसको स्टिच करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो इसको हमें सिंपली डबल फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है। लेकिन बैक का पार्ट हमारा बड़ा होता है तो उसको स्टिच करने में प्रॉब्लम आती है। तो उसको किस तरह से स्टिच करना है ये देखिए। तो ये बैक साइड में अभी हम आ गए हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले सेंटर की सिलाई है उसको हमें इस तरह से फोल्ड करना है। तो यहाँ पर दोनों साइड में हमें छोटी-छोटी प्लेट्स डालनी है। बैक साइड में देखिए इस तरह से। तो यहाँ पर झोल नहीं आएगा और इसको स्टिच करने में भी कोई परेशानी नहीं होगी। और इसके बाद हमें इस तरह से इसको स्टिच करते जाना है।
यहाँ पर हमने थोड़ा सा ओपन छोड़ा है इलास्टिक डालने के लिए। तो ये हमारा बेल्ट हमने फोल्ड कर लिया है। अभी हमने इलास्टिक लिया है और इलास्टिक की जो लेंथ है वो ट्वेंटी सेवन इंच की है। जितना आपका कमर का साइज़ है उससे आपको तीन इंच माइनस करके लेना है। तो अभी हम एक सेफ्टी पिन लेंगे और यहाँ पर लगाएंगे और इलास्टिक को हम इसके अंदर पास करेंगे और एक तरफ से डालते हुए दूसरी तरफ से हमें इलास्टिक को बाहर निकाल लेना है। और यहाँ पर अभी हम इसको ओवरलैप करके स्टिच करेंगे। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है, अभी इसको हम अंदर की तरफ करेंगे और ये जो हमने ओपन रखा है इसको स्टिच करेंगे। उसके बाद इसको खींचते हुए पूरे राउंड में भी स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से हमने इलास्टिक लगा लिया है। यहाँ पर देखिए फ्रंट का पार्ट छोटा दिख रहा है और बैक का इलास्टिक हमें ऊपर की तरफ दिख रहा है। तो इसी से हमें पहचानना है कि ये हमारा फ्रंट का पार्ट है और सिलाई भी आगे की तरफ आ रही है फ्रंट साइड की। तो इस तरह से हमारा पैंट ट्राउज़र रेडी हो गया है।